हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरह का पराठा। बिल्कुल ही इस पराठे को बनाने की रेसिपी अलग होगी और स्वाद में ये बिल्कुल अलग होगा, बहुत ही स्वादिष्ट होगा, बहुत ही खस्ता क्रिस्पी सा होगा। आपको यकीन नहीं होगा कि ये पराठा हमने बिना मोयन लगाए बनाया है। आप देख रहे हैं कैसे मैं इसे आटे को पका करके इसे तैयार कर रही हूँ। बिल्कुल नए तरीके से आज हम आटा मार करके पराठा बनाएंगे, बहुत ही अलग तरीके से होगा। ये देखिए, ऐसे ही हमें बनाना है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए, इस पराठे को बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर दो कप गेहूं का आटा और इसमें पानी डाल करके हम इसमें बिल्कुल भी मोयन तेल नहीं डालेंगे। और जब पराठा बन करके तैयार होगा तब आप देखिएगा, आप आपको लगेगा हमने इसमें कितना सारा मोयन डाला हुआ है, लेकिन आप देख रहे हैं मैं बिल्कुल सादे तरीके से आटा गूँथ रही हूँ। अगर आपके पास आटा गूँथा हुआ रखा है तो भी आप ये पराठा बना सकते हैं। बस आटे को हल्का सा गीला होना चाहिए और ऐसे मसल मसल करके हम आटे को तैयार कर लेंगे। ध्यान देने वाली बात यह है कि आटा ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। तो ऐसे हम लगभग दो मिनट तक आटा गूँथने के बाद इसे ऐसे मसल मसल करके तैयार करेंगे, जिससे हमारा आटा बिल्कुल चिकना और लचीला हो जाएगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट आटा मैंने लगाया है। और अब हम इसे ढक करके लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, जिससे आटा हमारा सेट हो जाएगा। और ये देखिए आटा हमारा बिल्कुल सेट हो चुका है, लग रहा है बिल्कुल चिकना सा, बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल सॉफ्ट है। तो चलिए अब हम पराठा बनाने के लिए एक बड़ी सी लोई तोड़ लेते हैं। ये देखिए मैंने लोई तोड़ ली है। बिल्कुल यूनिक तरीके से पराठा बनाएंगे। आपने देखा होगा मैंने अभी तक बिल्कुल भी घी तेल किसी चीज़ का यूज नहीं किया है, फिर भी ये हमारा पराठा बहुत ही क्रिस्पी सा बनेगा। ये देखिए मैंने लोई बना ली है इसकी, ऐसे इसका पेड़ा ऐसे बना लेंगे हाथों की मदद से। अगर चिपक रहा हो तो आप हल्का सा तेल या सूखा आटा लगा सकते हैं। बस इसे हमें बहुत बड़ा नहीं करना है, बस ऐसे ही करेंगे। और इधर मैंने गैस पर एक बर्तन में पानी बॉयल होने के लिए रख दिया था। आप देख रहे हैं पानी बॉयल हो रहा है, तो इसे बॉयल होते हुए पानी में ही हमें डालना है और लगभग दो मिनट तक ऐसे ही इस उबलते पानी में इसे पका लेना है। ये देखिए लगातार उबलते पानी में इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे। जब ये आटा पक जाता है ना तो पराठा बहुत ही क्रिस्पी सा बनता है। आप यकीन नहीं करेंगे, ये अफलातूनी पराठा आपने इससे पहले कभी नहीं खाया होगा। मुझे यकीन है पूरे यूट्यूब पर आपने ये रेसिपी कहीं नहीं देखी होगी। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं लगातार इसे पकाते हुए। अब मैंने इसे बाहर निकाल लिया है और तुरंत ही गरम-गरम आप हाथों से, क्योंकि ये गरम है नहीं हो पाएगा, तो मैं इसे चम्मच की मदद से ऐसे मैश कर ले रही हूँ। इसे अभी हमें फिर से मसलना है। ये देखिए, पहले अभी हम ज़्यादा गर्म है तो इसे चम्मच की मदद से कर लेंगे, क्योंकि अभी हम हाथ इसमें नहीं लगा सकते, बहुत गर्म है। ऐसे चम्मच की मदद से ऐसे कर लेंगे। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। ये देखिए, मैं इसे हाथों से अच्छे से मसल करके आटे को फिर से चिकना हम कर लेंगे। ऐसे पका लेने से आटा थोड़ा सा टाइट सा हो जाता है और बिना मोयन के भी हमारा ये पराठा बहुत ही खस्ता क्रिस्पी सा बनता है। ये देखिए, हमने फिर से इसकी पेड़ा बना लिया है और अब मैं इसे किचन स्लैब पर ही फिर से बेलूँगी। तो अब हम, आप चाहे तो हल्का सा तेल लगा लीजिए या आप सूखा आटा भी लगा करके इसे बेल सकते हैं। तो चलिए अभी हम बेल लेते हैं। इसे जैसे नॉर्मल पराठा रोटी हम बनाते हैं बस वैसे ही हम बनाएंगे। आप चाहे तो इसे सिंगल लेयर वाला या चौकोर या गोल, आप कैसे भी बना सकते हो, ट्रायंगल, जैसे भी आपका मन हो। तो मैंने इसे बड़ी सी रोटी के रूप में बेल लिया है, देख रहे हैं। और अब हम लेंगे एक चाकू और उससे पहले मैं इस पर एक चम्मच भर के, बहुत ज़्यादा ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं है, तेल लगा लेंगे, पूरे में फैला लेंगे और चाकू से एक कट पीस से लगाएंगे और ऐसे फोल्ड करके हम इसका ट्रायंगल बना लेंगे। इससे हमारा ये पराठा परतदार बनेगा। ये देखिए, मैंने इसे बना लिया है। अब आप चाहे तो ऐसे ही या सूखा आटा लगा करके इसे बेल लीजिए। ये देखिए, मैं बेल करके आपको दिखा रही हूँ। नॉर्मल पराठा जैसे हम बनाते हैं बस वैसे ही बना लेंगे। आप चाहे तो इसे चौकोर भी बना सकते हैं, गोल भी बना सकते हैं। ये देखिए, मीडियम थिकनेस का मैंने पराठा बेल लिया है। तो अब हम चढ़ाएंगे गैस पर एक तवा और उस पर हल्का सा तवा गर्म हो जाए तो हल्का सा घी तेल जो भी आप लगाना चाहें उससे लगा लीजिए। बिल्कुल यूनिक तरीके का पराठा है ये, बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। पराठे तो आपने बहुत बार खाया होगा, लेकिन मुझे यकीन है आपने ऐसा पराठा कभी नहीं खाया होगा। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आप रोज़ रोज़ यही पराठा बनाकर खाना पसंद करेंगे, बहुत ही अच्छा लगता है इसका स्वाद। ये देखिए, मैंने एक तरफ से इसे सेक लिया था, तो आप घी तेल जो भी लगाना चाहें इस पर लगा सकते हैं। बहुत थोड़ा सा घी मैंने लगाया इसमें।
और ये देखिए, इधर भी पलट करके मैंने दूसरे साइड भी इस पर घी लगा लिया है। हमने आटे को पहले ही पका लिया था, इस वजह से ये पराठा तुरंत ही क्रिस्पी हो जाता है। आप देख रहे हैं ना कैसे फूल रहा है, इसकी परतें बिल्कुल अलग हो रही है जैसे लच्छा पराठा हो, जबकि हमने इसमें बिल्कुल भी अंदर मोयन तेल कुछ भी नहीं डाला था आटे में, फिर भी ये पराठा बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। ये देखिए हमारा पराठा दोनों तरफ से सिक करके अच्छे से तैयार हो चुका है। ये देखिए ऐसे लग रहा है हमने इसमें बहुत सारा मोयन डाला हुआ है। तो ये देखिए मैंने इसे प्लेट में सर्व कर लिया है। मैंने इसे आलू गोभी की सब्जी के साथ और आम के अचार के साथ सर्व किया है, दही के साथ, जैसे भी खाना पसंद करें इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं आपको इसे खोल करके दिखा देती हूँ। ये देखिए है ना कितना क्रिस्पी, और एक एक परत इसकी बिल्कुल खुल के आ रही है। ये देखिए कितना क्रिस्पी लग रहा है, सारी परतें पूरी की पूरी खुल के आएंगी। बहुत ही क्रिस्पी पराठा बनता है, बहुत ही, और खाने में भी मान यकीन माने बहुत ही स्वादिष्ट होता है। ये देखिए बिल्कुल खस्ता पराठा है। ये देखिए सारी परतें खुल रही हैं, पूरा का पूरा पराठा खुल जा रहा है। बहुत ही स्वादिष्ट है दोस्तों। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।